हेलो दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा plant virus के ऊपर है। जैसा कि आपको पता है कि वायरस ऐसे छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं जो कि अकोशिकीय होते हैं, उसमें किसी भी प्रकार का सेल ऑर्गेनल नहीं होता। उनमें जेनेटिक मटेरियल के रूप में डीएनए या आरएनए और प्रोटीन होता है और वो एक प्रकार के ऑब्लिगेट पैरासाइट के रूप में एटमॉस्फेयर में फ्रीली पाए जाते हैं और उनको अपनी लाइफ साइकिल को पूरी करने के लिए किसी स्पेसिफिक होस्ट की आवश्यकता होती है। बिना होस्ट के वो सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। और इन वायरस के कारण हमारे इस वायरस के कारण विभिन्न रोग होते हैं एनिमल्स में, प्लांट्स में। तो आज हमारा टॉपिक इसी पर बेस्ड है, plant virus, और उसके बाद अपन animal virus के बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले अगर plant virus की बात करें तो plant में सबसे पहला वायरस की खोज की गई थी, वो थी टोबैको मोज़ाइक वायरस। और अगर दूसरी बात करें तो एक वायरस होता है TVMV, turnip yellow mosaic virus हो गया। पोटैटो का वायरस X और Y, wheat yellow virus, तो वीट रूट में वीट येलो वायरस होता है। कुकुम्बर का मोज़ाइक वायरस CMV, rice का ड्वार्फ वायरस। तो ये कुछ मेन वायरस हैं जो plant में मेनली पाए जाते हैं। अगर इनके कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इसमें न्यूक्लिक एसिड के रूप में आरएनए पाया जाता है। यह एक ओब्लिगेट पैरासाइट होते हैं जो कि हेल्थी plant को इन्फेक्ट करते हैं। तो ये एक प्रकार के ओब्लिगेट पैरासाइट हैं जो कि हेल्थी plant को इन्फेक्ट करते हैं। ये plant के कुछ स्पेशल पार्ट्स में, plant के ये स्पेशल पार्ट में या तो plant के संपूर्ण भाग को इन्फेक्ट करते हैं। तो ये plant के स्पेशल भाग में या तो plant के संपूर्ण भाग को इन्फेक्ट करते हैं। अधिकांशतः वायरस plant के पेरेन्काइमेटस टिश्यू को डिस्ट्रॉय करते हैं। तो ज़्यादातर वायरस plant के पेरेन्काइमेटस टिश्यू को डिस्ट्रॉय करते हैं। वायरस में टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है, तो वायरस मेनली टेम्परेचर के इफेक्ट वायरस पर टेम्परेचर इफेक्ट पड़ता है। तो अगर टोबैको मोज़ाइक वायरस में 85 से लेकर 90 डिग्री सेल्सियस तक का अगर टेम्परेचर दें, 85 से 90 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर अगर TMV virus पर दें तो ये वायरस अपने आप डिस्ट्रॉय हो जाता है। इसी प्रकार पोटैटो मोज़ाइक वायरस के लिए 70 डिग्री सेल्सियस का अगर टेम्परेचर देते हैं तो ये वायरस डिस्ट्रॉय हो जाता है। वायरस की एक और विशेषता होती है कि ये बहुत ही तेज़ गति से मल्टीप्लिकेशन करता है। तो ये क्या करता है, वायरस बहुत सारी मल्टीपल कॉपीज़ बनाता है। तो इसकी एक और विशेषता होती है मल्टीप्लिकेशन। अगर इनकी साइज़ की बात करें तो पोटैटो वायरस का साइज 500 इंटू 12 माइक्रोन यूनिट तक होता है। तो पोटैटो वायरस की साइज 500 इंटू 12 माइक्रोन यूनिट तक होता है। अगर टबैको मोज़ाइक वायरस की बात करें तो इसका साइज 300 से लेकर 15 माइक्रोन यूनिट तक होता है। इसी प्रकार अगर टर्निप येलो मोज़ाइक वायरस की बात करें तो इसका साइज 20 माइक्रोन यूनिट तक होता है। अब हम TMV virus की बात करें तो इसकी डिस्कवरी आइवन वस्की ने 1892 में की थी और इसका क्रिस्टलाइजेशन स्टेनली ने 1936 में किया था। अगर इसकी सिम्टम की बात करें तो तंबाकू की पत्ती में येलो स्पॉट दिखने लगता है और जिसके कारण जो पत्तियां होती हैं येलो कलर की हो जाती हैं और शेष भाग पत्ती का हरी ग्रीनिश, मतलब उसका जो कलर होता है वो हल्का ग्रीन हो जाता है और बीच बीच में इस येलो स्पॉट्स दिखने लगते हैं। वायरस से ग्रसित जो रोग होता है तो उसमें सबसे पहले जो plant की लीफ होती हैं वो उसमें येलो स्पॉट दिखने लगते हैं और लीफ का जो बाकी हिस्सा होता है वो हल्का हल्का ग्रीनिश हो जाता है। ये यंग लीफ की बात है। और जो टबैको की मैच्योर पत्ती होती है उसमें डार्क ग्रीन कलर के स्पॉट्स दिखने लगते हैं। अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो इस टबैको का स्ट्रक्चर रॉड लाइक होता है, रॉड जैसे स्ट्रक्चर होता है और उसके सेंटर में RNA पाया जाता है। तो सबसे मेन चीज़ ये है कि जितने भी plant virus होते हैं उसमें जेनेटिक मटेरियल के रूप में RNA होता है और RNA centre में पाया जाता है। RNA को चारों तरफ से एक इन्वेलप सराउंड करा रहता है जो कि प्रोटीन का बना होता है, उसे कैप्सिड कहते हैं। तो RNA चारों ओर से इन्वेलप से सराउंडेड रहता है और जिसे प्रोटीन जिसे कैप्सिड कहते हैं। और कैप्सिड्स भी बहुत सारे छोटे छोटे स्मॉल सब यूनिट से मिलकर बना होता है जिसे अपन कैप्सोमेयर्स कहते हैं। तो स्ट्रक्चर की बात करें तो TMV का स्ट्रक्चर रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है, उनके RNA centre में पाया जाता है। RNA को चारों तरफ से एक इन्वेलप सराउंड कहा रहता है जो कैप्सिड कहलाता है। कैप्सिड प्रोटीन का बना होता है। कैप्सिड भी बहुत छोटे छोटे स्मॉल यूनिट से मिलकर बना होता है जिसे कैप्सोमेयर कहते हैं। अब animal virus की बात करें तो animal virus का जो शेप होता है स्फेरिकल होता है और पॉलीहेड्रल इन शेप होता है। तो animal virus स्फेरिकल और पॉलीहेड्रल शेप होते हैं। animal virus में DNA genetic material के रूप में पाया जाता है। कैप्सिड को चारों तरफ से फॉस्फोलिपिड का इन्वेलप सराउंड किया रहता है। तो कैप्सिड के चारों ओर फॉस्फोलिपिड का बना हुआ इन्वेलप पाया जाता है। प्रमुख animal virus की बात करें तो स्मॉल पॉक्स वायरस हो गया, एडिनो वायरस हो गया, इन्फ्लुएंजा वायरस हो गया, पोलियोमाइलिटिस वायरस हो गया, हर्प्स वायरस हो गया, मीसल्स वायरस हो गए और वैक्सीनिया वायरस। तो ये प्रमुख वायरस हैं। मेन animal virus की बात करें तो स्मॉल पॉक्स वायरस हो गया, adeno virus, influenza virus, poliomyelitis virus, herpes virus, measles virus और वैक्सीनिया वायरस। तो अगर animal virus की क्लासिफिकेशन की बात करें तो सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे बाल्टीमोर, जो 1971 में वायरस को 5 क्लासेस में डिवाइड किया। तो पहली क्लास थी डबल स्ट्रैंडेड DNA virus. तो डबल स्ट्रैंडेड DNA virus का एग्जांपल हो गया स्मॉल पॉक्स और हर्प्स वायरस। तो डबल स्ट्रैंडेड DNA virus का एग्जांपल है स्मॉल पॉक्स और herpes virus. Double stranded RNA virus का एग्जांपल था गैस्ट्रोइंटेस्टाइटिस वायरस। ये वायरस गैस्ट्रोइंटेस्टाइन में पाया जाता था, इसलिए इसका नाम है गैस्ट्रोइंटेस्टाइटिस वायरस। थर्ड था सिंगल स्ट्रैंडेड DNA virus. यह माउस माइन्यूट वायरस है, ये मेनली माउस में पाया जाने वाला वायरस है। इसके बाद चौथा था single stranded RNA minus virus. Single stranded RNA minus virus ये रेबीज वायरस है जो कि कुत्तों में पाया जाता है। इसके बाद अगला वायरस था single stranded RNA plus virus, तो इसे पोलियो वायरस कहलाता है। तो सिंगल स्ट्रैंडेड प्लस वायरस ये पोलियो वायरस था, माइनस को रेबीज वायरस कहते हैं और सिंगल स्ट्रैंडेड प्लस वायरस को पोलियो वायरस कहते हैं। अब स्मॉल पॉक्स वायरस की बात करें तो स्मॉल पॉक्स वायरस सबसे लार्जेस्ट वायरस है साइज के हिसाब से। इसका स्ट्रक्चर काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है। यह वायरस बहुत सारे Animal में पाया जाता है, मेनली बर्ड्स और ह्यूमन में। तो ये वायरस Animal, बर्ड्स और ह्यूमन में स्मॉल पॉक्स नामक वायरस ट्रांसमिट करता है। इसके होस्ट साइटोप्लाज्म में ये वायरस साइटोप्लाज्म होस्ट कोशिका के साइटोप्लाज्म में ये मल्टीप्लिकेशन करता है। तो स्मॉल पॉक्स वायरस होस्ट कोशिका के साइटोप्लाज्म में मल्टीप्लिकेशन करता है। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर ब्रिक लाइक होता है, ईंटे जैसा इसकी संरचना होती है। इसमें जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होता है। तो इसका जो जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए होता है और वह डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है। अगर साइज की बात करें तो साइज में सबसे बड़ा साइज में जो पोलियो वायरस का साइज होता है 27 माइक्रोन यूनिट होता है। इन्फ्लुएंजा का 100 माइक्रोन यूनिट होता है। फुट एंड माउथ वायरस का स्ट्रक्चर 8 से 12 माइक्रोन यूनिट होता है।